हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे कि नेक्स्ट वीक बाजार में क्या होने वाला है, कौन से सेक्टर यहाँ पे आपको फोकस करने चाहिए और किस तरह से स्ट्रैटेजी आपको बनानी चाहिए अगले वीक की। आप अगर ट्रेडिंग करने वाले हैं तो आपको फायदा हो सके। मार्केट का फोकस ऑफकोर्स लोकसभा के चुनाव जो कि आज खत्म हो रहे हैं उस पर है और Exit Poll का रिजल्ट आज मीडिया अपनी तरफ से देगा और दूसरी तरफ 4 जून को आपको लोकसभा का फाइनल रिजल्ट सामने आता हुआ नजर आएगा और मार्केट इस पर जबरदस्त रिएक्शन देगा, ये सभी लोग जो है वो जानते हैं। तो आइए इसके अलावा देखते हैं कि कौन से फैक्टर्स मार्केट को नेक्स्ट वीक में चलाएंगे। केवल लोकसभा का रिजल्ट नहीं, लेकिन ये सबसे बड़ा फैक्टर है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर जो मार्केट को ड्राइव करेंगे नेक्स्ट वीक में। तो आइए देखते हैं ये फैक्टर्स क्या क्या हैं। तो फ्रेंड्स, अगले वीक में आपको कई सारे डेटा आते हुए दिखेंगे, जैसे कि फिजिकल डेफिसिट का डेटा यानी कि वित्तीय घाटे का डेटा, लोन ग्रोथ यानी बैंक जो लोन देते हैं उसका उनके ग्रोथ का डेटा आएगा। उसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स का डेटा आएगा और जीडीपी फिगर का जो डेटा है वो भी सरकार जारी करने वाली है। ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का डेटा आएगा और इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग कंपोजिट सर्विस पीएमआई का डेटा भी जारी होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि 23-24 में किस तरह की स्थिति यहां पर रही इन सभी सेक्टर में। लेकिन इससे बढ़कर सबसे बड़ा जो डेवलपमेंट होने वाला है वो सैटरडे नाइट यानी कि आज के दिन होगा, जबकि Exit Poll का रिजल्ट मीडिया अपनी तरफ से जारी करेगा और मीडिया प्रिडिक्ट करेगा कि किस तरह से सरकार किसकी बनेगी, किसकी कितने सीटें आएंगी, ये प्रिडिक्शन जो है मीडिया देगा। और उसी बेसिस पर आप सभी जानते हैं कि मार्केट थोड़ा बहुत रिएक्ट करने की कोशिश करेगा सोमवार के दिन, क्योंकि संडे है कल, और उसी के बाद जो है मंडे को मार्केट खुलेगा और मार्केट के रिएक्शन का जो पॉइंट होगा वो Exit Poll होगा। Exit Poll पर मार्केट थोड़ा बहुत रिएक्ट करने की कोशिश कर सकता है फ्रेंड्स। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि एक्चुअल लोकसभा का जो रिजल्ट है Exit Poll नहीं है, जबकि वो एक्चुअल काउंटिंग के दिन आपको पता चलेगा मंगलवार को। और एक्चुअल काउंटिंग के दिन करीब करीब 12 बजे से लेकर के 1 बजे तक स्थिति सब स्पष्ट हो जाएगी। 11 बजे तक आपको रुझान आने शुरू हो जाएंगे और आपको ये कम से कम पता चल जाएगा कि किस पार्टी की सरकार और कितने नंबर्स, कितने सीट के साथ, कितनी मजबूती या कितनी कमजोरी के साथ वो सरकार बन रही है। तो उसी हिसाब से 11:30 11 बजे आपको जबरदस्त मार्केट में हलचल होनी शुरू हो जाएगी मंगलवार को। 4 जून को बाजार रिएक्ट करेगा फ्रेंड्स लोकसभा के रिजल्ट्स के ऊपर। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आर्थिक रूप से जो चीजें सम्मिलित हैं और वो ड्राइव करेंगी मार्केट को। 5 से 7 जून होने वाली है आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग और यहां पर कई सारी चीजों पर जैसा कि आप जानते हैं कि डिस्कशन होता है और बहुत सारी चीजें बाजार देखता है, खास करके बैंक रेट में क्या कोई बदलाव आने वाला है उसका वेट करता है। आरबीआई की मीटिंग में इकोनॉमिक कंडीशंस के ऊपर चर्चा होती है फ्रेंड्स, और इसके अलावा इन्फ्लेशन ट्रेंड क्या है और इन्फ्लेशन के ऊपर आरबीआई की सोच क्या है वो बाजार को पता चलता है। और इसके अलावा आरबीआई ग्रोथ का प्रोजेक्शन भी आपको निकाल करके देता है। इस आधार पर आपको बाजार रिएक्ट करता हुआ नजर आता है। तो कुल मिलाकर के बाजार जबरदस्त तरीके से एक्शन में रहने वाला है अगले वीक। अगले वीक आपको लोकसभा का रिजल्ट आएगा और उसके अलावा आप देख सकते हैं कि RBI का जो मीटिंग है उस पर भी बाजार रिएक्ट करेगा। तो कुल मिलाकर के आपको कहां पर फोकस करनी चाहिए, आपको मीडिया में, डिफेंस में, PSUs में, अदानी ग्रुप के शेयरों में और रेलवेज पर फोकस करना चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि किस पार्टी की सरकार आने पर, किस तरफ से रिएक्शन बाजार दे सकता है, तो वो वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के नेक्स्ट वीक एक मोस्ट हैपनिंग वीक होने वाला है। यहां पर आपको अपनी स्ट्रेटजी रिजल्ट्स के हिसाब से बनानी होगी और अगर एक स्टेबल सरकार आने वाली है, किसी भी पार्टी की आने वाली होगी, तो मार्केट जो है वो उसको एक अच्छा रिएक्शन देता हुआ नजर आएगा। तो फ्रेंड्स, I hope कि नेक्स्ट वीक की स्ट्रेटजी इस वीडियो में आपको क्लियर हो गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much friends.